नमस्कार दोस्तों, ebastaiasacademy में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग nobel prize2022 पर परिचर्चा करेंगे। ये हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस बार के नोबेल प्राइज़ में कुछ ऐसे फैक्ट हैं जो 100% आपके एग्जाम में पूछे ही जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा हम लोग कुछ ऐसी बातों पर परिचर्चा करेंगे, यानी कुछ ऐसे फैक्ट पर चर्चा करेंगे जो कि जीके पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि किस, कितने ऐसे व्यक्ति हैं जिनको दो या दो से अधिक बार नोबेल प्राइज़ मिला है, या कौन से ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हैं जिनको तीन बार नोबेल प्राइज़ मिला है, ऐसे कौन से पति पत्नी हैं, है ना, यानी पेयर्स हैं, कपल हैं जो एक साथ नोबेल प्राइज़ पाए हैं, पिता पुत्र की जोड़ी जो एक साथ नोबेल प्राइज़ पाई है, आदि आदि इन फैक्ट्स पे भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले थोड़ा सा बेसिक जान लेते हैं नोबेल प्राइज़ का बैकग्राउंड। तो दोस्तों, एक महान वैज्ञानिक हुआ करते थे अल्फ्रेड नोबेल, जिन्होंने डायनामाइट की खोज की थी। उन्हीं के नाम पे ये नोबेल प्राइज़ उन्हीं की याद में दिया जाता है। नोबेल प्राइज़ की शुरुआत कुछ ऐसे समझ लीजिए कि जो अल्फ्रेड साहब थे, तो इन्होंने जो डायनामाइट की खोज की थी, तो उसका शुरुआत में यूज जो होता था वो इंडस्ट्रीज में, यानी खास करके खनन उद्योग में होता था, जैसे पत्थर वगैरह समझ लीजिए तोड़ने के लिए, क्लियर। लेकिन बाद में इसकी विस्फोटक प्रकृति के कारण, यानी डायनामाइट की विस्फोटक प्रकृति के कारण इसका युद्ध के लिए यूज होने लगा, जिससे अपनी इस खोज से अल्फ्रेड नोबेल बहुत दुखी हुए और उन्होंने जो है अपनी मृत्यु से एक साल पहले अट्ठारह सौ पंचानवे में अपनी वसीयत लिखी। एक साल बाद जब उनकी मृत्यु हुई अट्ठारह सौ छियानवे में, तब वसीयत से पता चला, ये इन्होंने लिखा था अपनी वसीयत में कि मेरी जो भी प्रॉपर्टी है उससे होने वाली आमदनी, यानी कह लीजिए ब्याज से, उस ब्याज को जो मानवता के लिए काम कर रहे हैं लोग, चाहे वो साइंस से हों, साहित्य से हों, है ना, किसी भी फील्ड से हों, वो उनको जो है वो पुरस्कार स्वरूप प्रदान किया जाए। तो इसी परिप्रेक्ष्य में 1900 में नोबेल फाउंडेशन की स्थापना की गई और 1901 में, उन्नीस सौ, 1901 में पहली बार फर्स्ट टाइम जो है, फर्स्ट टाइम नोबेल प्राइज़ दिया गया, ठीक, फर्स्ट टाइम नोबेल प्राइज़ दिया गया और पांच फील्ड में दिया गया, ठीक है। जो कौन कौन से, साहित्य यानी लिटरेचर, पीस यानी शांति, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मेडिसिन। जो economics का अर्थ नोबेल प्राइज़ यानी अर्थशास्त्र का जो नोबेल प्राइज़ है दोस्तों, वो 1969, 1969 से प्रारंभ हुआ। और ये जो पुरस्कार है स्वीडन का जो केंद्रीय बैंक है, ठीक, स्वीडन का केंद्रीय बैंक इसको फाइनेंस करता है। किसको? जो अर्थशास्त्र का आपका, यानी जो economics ka जो आपका nobel prize है, economics ka नोबेल है, ठीक, economics ka नोबेल इसको कौन करता है? वहाँ का स्वीडन का सेंट्रल बैंक। जैसे अपने यहाँ का कौन है सेंट्रल बैंक? आरबीआई, उसी तरह का वहाँ का सेंट्रल बैंक है, वो इसको जो है economics के nobel prize को 1969 से देना प्रारंभ किया। ठीक, क्लियर है, ये मोटा मोटा बैकग्राउंड है। अब हम लोग देखते हैं 2022 के nobel prize के बारे में। 2022 के nobel prize देखिए, ये सबसे लास्ट में अर्थशास्त्र का दिया गया है, यानी आज 10 तारीख को इसका अनाउंसमेंट हुआ है। ठीक है, ये तीन लोगों को दिया गया इस बार का अर्थशास्त्र का nobel prize. ये जो नाम है तीन लोगों का इम्पॉर्टेंट है, कोई ऐसा क्राइटेरिया नहीं कि कौन सा economics का पूछ लेगा कि लिटरेचर का पूछेगा, तो इनको प्रयास करिए किसी तरह से कोडिंग करके याद करने का। जैसे पहला नाम जो है किसका है, बेन एस बर्नानके। दूसरे जो व्यक्ति हैं ये हैं डब डगलस डब्ल्यू डायमंड। तीसरे हैं फिलिप एच डायबविग डायबविग। ठीक है, ये तीन लोग हैं। अब ये तीनों का नाम जो है ऐसे तो नहीं याद रह सकता, तो कुछ कोडिंग करके याद कर लीजिए। जैसे क्या इसमें हो सकता है, अब इसको देखिए, ये फिलिप डायमंड बर्न कर दिया है ना, फिलिप ने, अब ऐसे याद करिए, फिलिप फिलिप एच डायब डायबिग हैं, तो फिलिप ने डायमंड बर्न कर दिया, तो फिलिप डायमंड और बर्न से बर्नानके जो है याद कर लीजिए। ये तीन ऐसे कुछ कोडिंग करके याद करिए। ठीक, कौन है? Philip H Dybvig, Douglas W Diamond और बेन एस बर्नानके। तो फिलिप डायमंड बर्न। ठीक है, कुछ इस तरह से कोडिंग करिए। अब इनको दिया किस लिए गया है, तो ये देखिए, इन्होंने ये जो बैंक होते हैं, बैंक की भूमिका कब, वित्तीय संकट के दौरान, यानी वित्तीय संकट जब आता है तो उसमें बैंकों की भूमिका क्या होती है, बैंक कैसे यदि सही से मैनेज्ड हैं, लोगों की सेविंग उसमें आ रही है तो बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं बैंक। तो इसी इनके कार्य के लिए तीनों लोगों को दिया गया है। क्या है, वित्तीय संकट के दौरान अर्थव्यवस्था में बैंक, बैंकों की भूमिका के बारे में हमारी समझ को काफ़ी सुधार किया है और उनके रिसर्च में एक महत्वपूर्ण खोज यह निकली है कि बैंक को पतन से बच, बचना क्यों महत्वपूर्ण है। ठीक है, मतलब कुल मिला के वित्तीय संकट और बैंक का आपस में क्या रिलेशन है उसको इन लोगों ने काफ़ी रिसर्च किया, इस बात पे इस पे नोबेल मिला है। ठीक है, कौन कौन? फिलिप डायमंड को बर्न कर दिया, Philip H Dybvig, Douglas W Diamond, Ben S Bernanke. Clear है, याद हो जाएगा। ये देखिए मेडिसिन यानी चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार जो है स्वाते पाबो को मिला है। स्वीडन के वैज्ञानिक हैं स्वाते पाबो। इनको जो ये नोबेल प्राइज मिला है ये इसलिए मिला है कि ये जो नियंडरथल प्रजाति होती है, मानव की प्रजाति है, ठीक, उसकी डीएनए सीक्वेंसिंग के लिए मिला है। ये नियंडरथल मानव, इनका कंकाल जर्मनी के नियन नियंडरथ जो ये नियंडरथल है, है ना, नियंडर नियंडर वैली है वहाँ पे, वहाँ पे पाया गया था, उसी के आधार पे इनका जो है नाम नियंडरथल मानव कर दिया गया है। नियंडरथल मानव चालीस हजार पहले विलुप्त हो गए थे ऐसा माना जाता है। तो ये होमोसेपियंस की एक जो है कैटेगरी है, एक कह लीजिए कि एक प्रजाति है, ठीक है। तो ये उस कंकाल का इन्होंने क्या किया, डीएनए सीक्वेंसिंग की है। इस इस कार्य के लिए स्वाते पाबो को जो है चिकित्सा का नोबेल प्राइज मिला है। तो स्वाते पाबो कौन है? चिकित्सा का नोबेल प्राइज 2022 कहाँ के हैं? स्वीडन के हैं। क्लियर है। इकोनॉमिक्स वाला क्या था? फिलिप डायमंड बर्न कर दिया, ये है स्वाते पाबो। shanti ka nobel purskar बहुत इंपॉर्टेंट होता है, अक्सर पूछा जाता है आपके एग्जाम में। तो इस बार देखिए, इस बार जो है shanti ka nobel purskar दो ऑर्गेनाइजेशन को मिला है और एक व्यक्ति को मिला है। तो ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है? एक है centre for centre for civil liberties, centre for civil liberty, ये यूक्रेन की ऑर्गेनाइजेशन है। ये जो रसिया यूक्रेन वार हो रहा है उसमें जो है ये लोगों की, यूक्रेन में लोगों की सहायता कर रही कर रही है ऑर्गेनाइजेशन। इसकी जो हेड हैं ये आपकी अलेक अलेक्सांड्रा मात्वीचुक, ठीक, महिला है ये, और ये इस ऑर्गेनाइजेशन की हेड है। और ये ऑर्गेनाइजेशन क्या करे, रूस यूक्रेन वार का विरोध कर रही है, यूक्रेन की ये ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। मान दूसरा है रूस की, एक तो यूक्रेन की ऑर्गेनाइजेशन होगी, एक रूस की ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम मेमोरियल है, ठीक है। कौन? मेमोरियल, ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन जिस जिसका नाम मेमोरियल है, उसको भी जो है इस बार नोबेल प्राइज से नवाजित किया गया है, नवाजा गया है। एक है बेलारूस में, बेलारूस के आलिस बेलियात्स्क, आलिस बेलियात्स्क, ये इस समय जेल में बंद हैं, इनको भी नोबेल प्राइज जो है दिया गया। ये भी ह्यूमन राइट एडवोकेट हैं, मानवाधिकार के लिए काम करते हैं, ठीक है। तो ये आलिस बेलियात्स्क के बारे में पूछ सकता है कि ये अभी देखिए ये इंपॉर्टेंट क्या है कि ये जेल में बंद है इस समय, ठीक है, बेलारूस के जेल में बंद हैं और इनको ये नोबेल प्राइज़ मिला है। ठीक है, और दो ऑर्गेनाइजेशन है, एक यूक्रेन की एक रसिया की। यूक्रेन की आपकी सेंटर फॉर सिविल लिबर्टी, रूस की जो ऑर्गेनाइजेशन मेमोरियल, और जेल में जो बंद हैं जो व्यक्ति हैं उन वो हैं आलिस बेलियात्स्क। ठीक, एकदम इसको रट लीजिए। अगला देखिए, इस बार जो साहित्य का नोबेल पुरस्कार है लिटरेचर का, तो ये फ्रांस की लेखिका हैं Annie Ernaux, Annie Annie Ernaux, Annie Ernaux है, फ्रांस की लेखिका हैं, इनको मिला है। इनकी जो बुक्स हैं ये इंपॉर्टेंट है, ये आपसे कभी पूछा जा सकता है। जैसे इनकी बुक है पैशन सिंपल, ठीक, passion simple, la palace, the years, है ना, a frozen women, frozen women, ये दो तीन नाम है, इनको याद कर लीजिए। बुक पूछ लेता आपके एग्जाम में कभी भी, कभी ना कभी। और इनका कार्य क्षेत्र मतलब ये समझ लीजिए बुक, बुक का नाम पूछे, कार्य क्षेत्र तो नहीं पूछेगा। इनको ऐसे तो लिखा है कि आसान भाषा में गंभीर मुद्दों को ये जो है बहुत ही प्रभावी तरीके से लिखती थी। ठीक है, तो इनका क्या है, लिटरेचर फ्रांस की लेखिका एनी एनेक अर्नेक्स, बुक है fashion simple, la palace, the years, a frozen women, happening और do what are the else शामिल है। तो इसमें ये एक दो बुक याद रख लीजिए, a frozen, frozen women, passion simple, la palace, ठीक है, हैपनिंग्स एक और, जितना याद हो जाए कोरिलेट करके याद कर लीजिए। ठीक है, कौन है लिटरेचर की? एनी अर्नेक्स। नेक्स्ट आ जाइए फिजिक्स का नोबेल प्राइज। जो फिजिक्स का नोबेल प्राइज है ये भी तीन लोगों को इस बार मिला है, अक्सर अब तीन, तीन लोगों को दिया जाता है। तो इसमें देख लीजिए आपके जो तीन नाम है, Alain Aspect, John F Clauser, Anton Zeilinger. अब इसको याद करने का फिर इसमें कोडिंग करिए कुछ अपनी सुविधा के अनुसार जो आपको लगे। अब जैसे इसमें आप कर सकते हैं, जैसे जेलिंगर का आस्पेक्ट क्लासर है, यानी क्लासिक है, क्लासिक है ना, क्लासर है भाई, तो जेलिंगर का आस्पेक्ट क्लासर है किस चीज में? फिजिक्स में। जैसे बैटिंग कर लीजिए ना, बैटिंग तो ये इसमें फिजिक्स लगती है ना, तो जेलिंगर का आस्पेक्ट क्लासर है। क्लासर कैसी होगी? फिजिक्स, ठीक, तो जेलिंगर का आस्पेक्ट क्लासर है, Alain Aspect, John F Clauser, Anton Zeilinger. अब इनको किस फील्ड में मिला है, तो मोटा मोटा याद रखिए भैया, क्वांटम, क्वांटम फिजिक्स का में कार्य करने के लिए इनको मिला है। तो ये है आपका इंटेंगल क्वांटम स्टेट्स पर रिसर्च किया इन लोगों ने, ठीक है। ये अब इतना समझिए कि हाँ क्वांटम फिजिक्स से रिलेटेड है, पूरा अब इस पे साइंस टेक के लिए अब इस पे पूरा एक टॉपिक हो सकता है, ठीक है। क्वांटम फिजिक्स का कोई एक टर्म है एंटेंगल्ड क्वांटम स्टेट, इस पे इन लोगों को जो है मिला है, ठीक है। इसमें जैसे देख लीजिए, इसमें दो पार्टिकल्स बिल्कुल एक तरह का व्यवहार करते हैं, अगर इन दोनों पार्टिकल्स को अलग-अलग भी कर दिया जाए तो इनका व्यवहार नहीं बदलता है। कुछ इस टाइप का इसमें है कहानी, ठीक। क्या क्या है इसमें, किसको मिला है फिजिक्स का? तीन लोगों को। याद कैसे करेंगे? जेलिंगर का आस्पेक्ट क्लासर है, तो जेलिंगर, क्लासर और आस्पेक्ट्स, ठीक। तो ये फिजिक्स का नोबेल हो गया। अब ये देखिए केमिस्ट्री का नोबेल इस बार का बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार तीन वैज्ञानिकों को मिला है, ये आपका बेट्रोजी, मेल्डेल और शार्पलेस, ठीक है। ये जो इसमें ये शार्पलेस हैं, बैरी शार्पलेस, इनको सेकेंड टाइम नोबेल मिला है, दूसरी बार, ठीक। इसके पहले 2001 में भी ये जो है नोबेल पा चुके हैं। तो ये पूछा ही जाएगा आपके एग्जाम में, एकदम तय है कि किसको मिला है, तो बेरी शार्पलेस को दूसरी बार मिला है। अभी हम और आपको बताएंगे और कितने लोग हैं जिनको एक से अधिक बार नोबेल मिल चुका है। तो इस बार बेरी शार्पलेस को दूसरी बार नोबेल मिला है, इसके पहले 2001 में मिला था, ठीक है। इन लोगों को किस चीज़ पे मिला है नोबेल? तो एक होती है भैया क्लिक केमिस्ट्री। <laughs> क्लिक केमिस्ट्री, तो क्लिक केमिस्ट्री टर्म इन्होंने ही दिया था, बेरी शार्पलेस ने दिया था। केमिस्ट्री की एक कह लीजिए कि नई शाखा है। जैसे कुछ मॉलिकुलर रिएक्शन होती है ना जब, तो उसमें क्या होता है, बाई प्रोडक्ट बहुत बनता था। इन्होंने उसको ऐसे मेथड इन्होंने यूज किए कि बाई प्रोडक्ट को जो है इन्होंने एकदम से कम कर दिया, ठीक है। तो कुछ इस तरह की होती है क्लिक केमिस्ट्री। या ऐसे समझ लीजिए कि आप जैसे सपोज करिए कि कैंसर की कोई ड्रग जो है दी जा रही है आदमी किसी व्यक्ति को, तो अब क्या होता है वो ड्रग्स तो शरीर के अंदर जाती है, कुछ चीज़ें तो सही करती है, लेकिन उसके बाई प्रोडक्ट ऐसे बन जाते हैं कि उनको फिर बाहर करने में बहुत सारे जैसे कीमोथेरेपी वगैरह पता नहीं कैसे कैसे जो है उसको सॉल्व निकाला जाता है, उस बाई प्रोडक्ट को ख़त्म किया जाता है, तो अपने आप में बहुत नुकसानदेह हो जाती है। तो उसमें इन्होंने उन बाई प्रोडक्टों को कह लीजिए कि एक तरह से ऐसे नेचुरल रिएक्शन इन्होंने मतलब केमिस्ट्री में खोजी कि वो बाई प्रोडक्ट को कम किया जा सके, ठीक है। इसी तरह से ये एक आ, होती है आपकी जो है बायो आर्थोगोनल केमिस्ट्री या रिएक्शन कर लीजिए, बायो आर्थोगोनल, ये भी ये भी इसी से रिलेटेड है, ये इंटर रिलेटेड है क्लिक केमिस्ट्री और ये आपकी बायो आर्थोगोनल केमिस्ट्री। तो ऐसे समझ लीजिए बायो आर्थोगोनल केमिस्ट्री कि मान लीजिए कि शरीर है हमारा, शरीर के अंदर सेल्स होती हैं, बायोमोलिक्यूल्स होते हैं, तो नेचुरली इसमें मान लीजिए जैसे ग्रोथ होती है या रिएक्शंस होती हैं, तो इस उसमें ये किया गया है कि सपोज करिए कि एक बायोकेमिकल रिएक्शन कर रहा है तो अपने साथी बायोकेमिकल पर असर नहीं डालेगा, है ना। तो कुछ इस तरह से, तो ये भी क्लिक केमिस्ट्री का ही मतलब जो है एक तरह से कह लीजिए कि एप्लीकेशन है, दोनों एक दूसरे के पूरक के रूप में काम करते हैं। ये जो बायो आर्थोगोनल है ये आपके बेट्रोजी साहब की एक तरह से इस पर ज़्यादातर काम इनका है, ठीक है। तो ये भी मतलब आपके समझिए कि ड्रग डिलीवरी वगैरह में जो है इसका भी होता है कि भाई आप कैंसर का इलाज कर रहे हैं तो साथ में वो दवा तो कैंसर की सेल को तो मारती है, प्लस जो हेल्दी सेल्स हैं उनको भी डैमेज करती है, ठीक है। तो वो उन सब का ये समाधान है। तो इस खोज का आप समझिए कि जो मेडिसिन मेडिसिन प्रोडक्शन है, है ना, फार्मास्यूटिकल्स में इसका बहुत क्रांतिकारी योगदान होने वाला है। क्लियर है। तो इसमें ये शार्पलेस, मेल्डन और बेट्रोजी तीन लोगों को मिला। शार्पलेस इस बार के लिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इनको सेकेंड टाइम नोबेल प्राइज मिल रहा है। क्लियर। अब ये तो हो गया इस बार का नोबेल प्राइज, इतने लोगों को मिला। अब हम लोग कुछ नोबेल प्राइज के इतिहास में झांकते हैं जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो जैसे एक है कि persons organisations who won multiple Nobel prize, यानी एक से अधिक बार या दो बार या तीन बार जिन्होंने नोबेल प्राइज जीता है वो कौन से व्यक्ति या संस्थान है। तो भैया एक संस्थान है आपकी ये रेड क्रॉस, है ना, the International Committee of Red Cross, ये तीन बार नोबेल पुरस्कार जीत चुकी है। बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका International Committee of Red Organisation यानी रेड क्रॉस। तो रेड क्रॉस नाम याद रख लीजिए, ये एक ऐसी संस्था है जो तीन बार नोबेल प्राइज जीत चुकी है। इसके अलावा UN High Commissioner of Refugee, यानी कि इसको कहें कि शरणार्थियों के लिए जो हाई कमिश्नर है यूनाइटेड नेशन का, उसने जो है दो बार दो बार क्या किया है, नोबेल प्राइज मिला है। तो तीन बार और दो बार, ये ये हो गए ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशन में तीन बार मिला है आपको रेड क्रॉस को, दो बार मिला है रिफ्यूजी का जो हाई कमिश्नर है, ठीक है, ऑफिस है, उसको मिला है। अब हम यदि व्यक्तियों में देखें तो व्यक्तियों में भी जो है दो बार, मैक्सिमम दो बार नोबेल प्राइज़ मिला है, दो दो बार मिल चुका है लोगों को। तो उसमें जो है आपका ये एक है फिजिक्स में मिला है, जॉन बार्ड बार्डिन को मिला है दो बार, ठीक। एक बार ये अपने यही हो गए शार्पलेस जो इस बार मिला है, तो इसलिए इम्पोर्टेंट है, इनको केमिस्ट्री में मिला है। तो केमिस्ट्री में दो लोग हैं, फ्रेडरिक सेंगर और ये आपके शार्पलेस। केमिस्ट्री में दो लोग हैं जिनको दो दो बार नोबेल प्राइज मिल चुका है, ठीक है। ये तो हो गया सेम फील्ड में दो बार मिला है, मतलब जैसे केमिस्ट्री में दो बार, जैसे शार्पलेस को जो है केमिस्ट्री में ही दो बार मिला है, सेंगर को केमिस्ट्री में ही दो बार मिला है और जॉन बर्डन को फिजिक्स में ही दो बार मिला है। इसके अलावा दो लोग ऐसे हैं जिनको डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में मिला है, जैसे केमिस्ट्री में, फिजिक्स में, केमिस्ट्री के साथ साथ फिजिक्स में भी मिला है, या जो भी कॉम्बिनेशन है। तो एक है आपकी मैडम क्यूरी यानी मैरी क्यूरी जो है, है ना, इनको मिला है फिजिक्स में और केमिस्ट्री में 1903 और 1911, इसमें इनको दो बार नोबेल प्राइज मिल चुका है। किसमें किसमें, फिजिक्स और केमिस्ट्री में, ठीक। एक पॉलिंग है, इनको जो है केमिस्ट्री और शांति, शांति का और रसायन का, इनको दो बार अलग अलग डिफरेंट में मिल चुका है, ठीक है। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट ये इसलिए ये हो जा रहा है क्योंकि ये शार्पलेस जो है इनकी वजह से ये वाले फैक्ट इंपॉर्टेंट हो गए हैं, ठीक है। तो ये तीन बार किसको मिला है, रेड क्रॉस को दो बार, रिफ्यूजी कमिश्नर जो है मतलब जो आ, हाई कमिश्नर है, ठीक है, उसको मिला है। ये ऑफिस है, ये भी ऑफिस है, U H U N high commissioner for refugee, ठीक है। तो ये भी ऑर्गेनाइजेशन है, इसको मिला है। व्यक्ति में ये शार्पलेस इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिए, ठीक है। इसके अलावा पिता पुत्र मतलब इतने आ, महान थे कि जो है पिताजी और बेटा जी दोनों जी को एक ही साथ जो है नोबेल मिल गया। तो इसमें तो पिता पुत्र तो कईयों को मिला है, लेकिन ये विलियम ब्रैग और लॉरेंस ब्रैग ये दो हैं जो 1915 में इन दोनों को जो है फिजिक्स में जो है नोबेल प्राइज मिला था, ठीक है। तो ये ये फैक्ट आपको याद होना चाहिए, William Lawrence Bragg father and son, ठीक है, विलियम लॉरेंस ब्रैग ब्रैग, ठीक है, ब्राग ब्रैग जो भी कह लीजिए, विलियम ब्राग और लॉरेंस ब्रॉग, ये दोनों जो है इनको क्या मिला था, फिजिक्स का नोबेल प्राइज मिला था दो हज़ार उन्नीस सौ पंद्रह में, ठीक है। 1915 में फिजिक्स का नोबेल प्राइज विलियम ब्रैग और लॉरेंस ब्राग को मिला था, दोनों की बाप बेटे थे। इसके अलावा और भी जैसे ये हैं आपकी मैडम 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 जो क्यूरी थी, उनके पति थे पियरे क्यूरी, तो मैरी क्यूरी और पियरे क्यूरी, इन दोनों लोगों को nobel prize साथ साथ मिला है और इनकी बिटिया थी, ठीक है, बिटिया थी एरिना जॉलेट, एलिना जॉलेट क्यूरी, इनको भी nobel prize मिला है, ठीक है, ये भी अपने पति के साथ पाई हैं। तो इनकी <laughs> मम्मी और पापा तो पाए ही थे एक साथ nobel prize, उनकी बिटिया भी अपने पति के साथ nobel prize पाई थी। तो ये नोबेल खानदान है पूरा, <laughs> ठीक है, मैडम क्यूरी का। तो मैडम क्यूरी, पियरे क्यूरी, पति पत्नी, इनको nobel prize मिला है। इसके अलावा उनकी बेटी थी इरेना क्यूरी, उनको भी उनके हस्बैंड के साथ nobel prize मिला था, ठीक है, क्लियर है ये। तो इसमें ये वाला फैक्ट इंपॉर्टेंट है ब्रैग और लॉरेंस ब्रैग का। देखिए फैक्ट में क्या होता है ना, आप एक इंटरेस्ट से पढ़ लीजिए, कभी भी इंटरेस्ट से पढ़ लीजिए, वो आपके जीवन में कभी ना कभी काम आ जाएगा, एग्जाम के जीवन में, ठीक है। इसके अलावा ये भी फैक्ट है, लेकिन अब जैसे फिजिक्स जे जे थॉम्सन को nobel prize 1906 में मिला था, उनके बेटे हैं जॉर्ज पैगेट थॉम्सन, उनको उन्नीस सौ सैंतीस में मिला था, है ना। तो ऐसे कई लोग हैं, सात लोग हैं ऐसे पिता पुत्र की जोड़ी जिनको मतलब कभी ना कभी मिला है, लेकिन उसमें एक लोग हैं वही विलियम ब्रैग और लॉरेंस ब्रैग जिनको एक साथ मिला, तो इसलिए वो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा देख लीजिए सिक्स कपल हैं, यानी पति पत्नी है जिनको एक साथ nobel prize मिला है, ठीक है। तो उसमें जो है आप ये एक तो ये मैरी और पियरे क्यूरी हो ही गए, है ना, इनको मिल गया। इनको भी बता दिए एरेना और फ्रेडरिक जोलियट, ये मैरी की बेटी हैं एरी, एरेने और इनके पति हैं फ्रेडरिक जोलियट। तो इन दोनों को केमिस्ट्री में 1935 में मिला था। ये अपनी माता पिता के ही काम को आगे बढ़ाया है इन्होंने, एलिना क्यूरी, और इन्हीं के अंडर में ये कह लीजिए कि स्टडी करते थे, रिसर्च इन्हीं के अंडर में किया। इन दोनों लोगों ने फिर बाद में शादी भी कर ली और इनको nobel prize मिला। इसके अलावा आपका जो है ये पति पत्नी है कोरी साहब, कार्ल कोरी और ग्रेटी कोरी, इनको मेडिसिन में nobel prize मिला एक साथ। ये दोनों लोग भी पति पत्नी हैं, ठीक है। यानी चिकित्सा के क्षेत्र में nobel prize इनको मिला है और चिकित्सा के क्षेत्र में मात्र ये पेयर हैं जिनको nobel prize मिला है। इसके अलावा जो अपने हैं ये अभिजीत बनर्जी साहब जिनको 2019 में मिला था, अभिजीत बनर्जी और एस्थर डुफ्लो, economics में इन लोगों को nobel prize मिला था एक साथ। ये लोग भी पति पत्नी हैं। ये डुफ्लो जो है दूसरी महिला है जिनको nobel prize मिला है। इसके पहले 2009 में एलिनार ऑस्ट्रम पहली महिला थी जिनको economics का अर्थ, अर्थशास्त्र का नोबेल प्राइज मिला था, ठीक है। तो ये एस्थर डुफ्लो अभिजीत बनर्जी हो गए, ये सिक्स्थ मैरिड कपल थे जिनको ये मिला है नोबेल प्राइज। इसके अलावा एक economics में आप लोगों ने नाम सुना होगा गुन्नार मिर्डाल, बहुत पढ़ते हैं आप लोग, प्लानिंग, प्लानिंग जब पढ़ते हैं तो उसमें गुन्नार मिर्डाल का क्या योगदान है इसको पढ़ते हैं। तो इनको economics का नोबेल प्राइज मिला और इनकी पत्नी थी अल्वा मिर्डाल, इनको जो है पीस का नोबेल प्राइज मिला था, ठीक है। तो economics का जो प्राइस था 74 में मिला था आपको गुन्नार मिर्डाल को, और ये अल्वा को मिला था पीस प्राइज जो है 1982 में, ठीक है। इसके अलावा ये मे ब्रिट और एडवर्ड मोजर हैं, इन लोगों को भी जो है 2014 में ये पति पत्नी है जिनको नोबेल प्राइज मिला था। ये मोटे मोटे फैक्ट हैं, इसमें ये कुल मिला के छः लोग हैं, जैसे इसको याद करना चाहें छः लोग हैं। देखिए ये सब इंटरेस्ट से पढ़ेंगे आप, जब थोड़ा सा कि इंटरेस्ट लगा के अंदर से अच्छा ऐसा है तब ये याद हो जाएंगे आपको, ठीक है। नहीं तो ऐसे तो बहुत इतने फैक्ट हैं कि क्या ही कहना, क्या क्या याद करिएगा, ठीक। तो मोटा मोटा ये ये इंपॉर्टेंट है। एलिनार ऑस्ट्रम जो है 2009 में पहली महिला अर्थशास्त्री जिनको नोबेल मिला था, और एस्थर डुफ्लो जो अभिजीत बनर्जी की जो वाइफ हैं, ये दूसरी महिला है जिनको नोबेल प्राइज मिला था, और ये पति पत्नी भी हैं, ठीक है। ये मोटी मोटी बातें हैं। इसके अलावा हम लोग देख लेते हैं कुछ बातें कि इंडियंस जो भारतीय हैं जिनको नोबेल पुरस्कार मिला है, तो उनके बारे में भी हम लोग चर्चा कर लेते हैं। तो अपने भारत के जो है अब तक जो है नौ लोग जो है नोबेल नोबेल प्राइज जीत चुके हैं, जिसमें सबसे पहले जो है किन्होंने जीता था, रविंद्रनाथ टैगोर 1913 में। बहुत इंपॉर्टेंट ये पूछा जाता है आपसे कि रविंद्रनाथ टैगोर ने कब नोबेल प्राइज जीता था, तो 1913 में। इसके अलावा ये इधर के तो आप लोग जानते ही हैं कि ये अभिजीत बनर्जी साहब जो 2019 में जीते हैं, कैलाश सत्यार्थी 14 में जीते हैं, ये वेंकट वेंकट रमन रामकृष्णन 2009 में जीते हैं, अमर्त्य सेन, अब यहाँ से थोड़ा सा जो है हाईलाइट कर लीजिए, अमर्त्य सेन अब उन्नीस सौ अंठानवे में जीते हैं, ठीक है, प्राइस इनको मिला है उन्नीस सौ अंठानवे में। पहला हो गया रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में मिला है, वो हिस्ट्री का भी पार्ट हो जाता है, जीके का भी पार्ट हो जाता है, तो इम्पॉर्टेंट है। इसके अलावा ये इम्पॉर्टेंट है मदर टेरेसा 79, 79 के बाद क्या आता है, 80 आता है, तो 80 से एक साल पहले 79 में मदर टेरेसा जो है उनको नोबेल प्राइज मिला था, ठीक है।
ये एस चंद्रशेखर एस चंद्रशेखर जिन्होंने जो है खगोल शास्त्र में बहुत इंपॉर्टेंट काम किया था, इन्हीं के नाम पे चंद्रशेखर लिमिट, चंद्रशेखर सीमा के बारे में हम लोग जानते हैं कि चंद्रशेखर सीमा के बारे में इन्होंने एक सीमा बताई थी कि कब कोई जो तारा है, कब वो वाइट ड्वार्फ जो है वाइट ड्वार्फ में बदलेगा और कब ये न्यूट्रॉन तारा बनेगा, कब ये ब्लैक होल बनेगा, तो उन सब के लिए उनके मास यानी द्रव्यमान की लिमिट निर्धारित की थी। उसी के लिए इनको जो है अट्ठा उन्नीस सौ तिरासी में नोबेल प्राइज़ मिला था। ठीक, हरविंद खुराना, हम लोग बहुत बचपन से इनके बारे में पढ़ते हैं, जब भी हम लोग साइंस पढ़ते हैं तो हरविंद खुराना को जो है उन 1968 में, ठीक, तो 1968 में हरविंदर खुराना, तो मोटा मोटा इसमें याद कर लीजिए, रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में नोबेल प्राइज़ मिला था, क्लियर हो गया। इसके बाद आ जाइए आपके हरविंदर ये चंद्रशेखर, एस चंद्रशेखर, चंद्रशेखर लिमिट वाले, उनको उन्नीस सौ तिरासी में नोबेल प्राइज़ मिल गया। इसके अलावा आप आ जाइए मदर टेरेसा, तो 1968 में नोबेल प्राइज़ मिल गया। इसके अलावा आपके ये हो गए कौन, Mother Mother Teresa, sorry Mother Teresa 79, 69 नहीं 70, 79 में मिला था, ठीक है। मदर टेरेसा, फिर से इसको देख लें, मदर टेरेसा 79, ठीक, हरविंदर खुराना 68, रविंद्रनाथ टैगोर 1913। इसमें इंपॉर्टेंट पूछने को कुछ भी पूछ सकता है, लेकिन रविंद्रनाथ टैगोर और मदर टेरेसा ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है। रविंद्रनाथ टैगोर 1913 में, मदर टेरेसा 79 में, 80 से एक साल पहले, ऐसे याद रखिए, 80 से एक साल पहले 79 में, 1979 मदर टेरेसा, ठीक। लेटेस्ट जो मिला है आपका अभिजीत बनर्जी को मिला है, 2019 में मिला है। इसके अलावा दोस्तों दो व्यक्ति ऐसे हैं जिनका जन्म भारत में हुआ है, ये भी जीके के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन बनेगा करोड़पति टाइप का क्वेश्चन है कि ऐसे दो विदेशी जो भारत में जन्मे हैं लेकिन उनका भारत से कोई लेना देना, केवल जन्म हुआ है, इसके अलावा कोई लेना देना नहीं है। तो एक आपके रुडयार्ड किपलिंग हैं जिनका जन्म मुंबई में हुआ था, इनकी एक फेमस बुक है द जंगल बुक। और एक रोनाल्ड रॉस हैं, ये अल्मोड़ा में जन्मे थे, उत्तराखंड के अल्मोड़ा में, और इनको जो है, इनको भी, इनको शायद फिजिक्स का नोबेल प्राइज़ मिला था, ठीक है। तो रोनाल्ड रॉस और रुडयार्ड किपलिंग, ये दो लोग हैं जिनको नोबेल प्राइज़ मिला है। इनका संबंध भारत से ये है कि ये भारत में इनका जन्म हुआ था, ठीक। तो ये ओवरऑल नोबेल प्राइज़ के सब इतिहास भूगोल पूरा हो गया। इससे बाहर अब मुझे नहीं लगता कि इससे बाहर भी क्वेश्चन आएगा आपका, तो इसको बार बार देख लीजिए। इतने इतने फैक्ट आप रिवाइज कर लेते हैं, इतने फैक्ट आप याद कर लेते हैं एक इंटरेस्ट के साथ, तो ये यहाँ से आपके कोई क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। थैंक यू, धन्यवाद।